कभी सोचा है कि बालों को लंबे समय तक हम ब्लैक कैसे रख सकते हैं? यानी घर पे हम हेयर पैक तो लगाते ही हैं, बट लंबे समय तक काले रहें, इसका क्या हैक है? डोंट वरी गाइस, आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसा हैक, ऐसा डिकॉक्शन जो आपके बालों को लंबे समय तक ब्लैक रखेगा। वन मंथ के लिए आपको कोई हेयर डाई, कोई हेयर कलर, कोई मेहंदी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Hi everyone, I hope you guys are doing good. दोस्तों आज लेके आई हूँ आपके लिए इतनी बेहतरीन सी रेमेडी। आप देख सकते हैं कितना ब्लैक कलर है इस डिकॉक्शन का, एंड ऐसे पावरफुल इंग्रेडिएंट्स आपके किचन से निकाल के इसमें डाले हैं ना कि आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं है। बस इसे बनाकर रख लीजिए एंड you are sorted. बाल इतने ज़्यादा आपके ब्लैक होने वाले हैं, आपके कोई भी एज ग्रुप हो, आप चाहे थर्टी के हों या फिर सिक्सटी के हों, बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको इसको लगाने के बाद। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। एंड आप ध्यान से देखिएगा कि मैं कैसे बना रही हूँ, कैसे लगा रही हूँ। Now no more tension कि बाल काले कैसे करने हैं, घर पे हेयर कलर कैसे बनाना है। Be prepared for this beautiful long lasting dark black colour at the comfort zone of your home. Let's get started guys. So guys, आपको लेना है एक लोहे का वेसल यानी कि आयरन पॉट। इसी पे हम बनाने वाले हैं सबसे पहले अपना डिकॉक्शन। एंड ये इतना पावरफुल डिकॉक्शन है ना, you won't believe it guys. चलिए आपको क्या करना है, आपको लेना है दो से तीन ग्लास पानी। पानी हमें ज़्यादा लेना है क्योंकि हमें रिड्यूस करना है वाटर को, तो मेक श्योर करें कि आप बड़े ग्लास पानी ले लें, दो बड़े ग्लास। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे ब्लैक सीड्स, जिन्हें हम नाइजीरिया सीड्स भी कहते हैं, कलौंजी के दाने भी कहते हैं। एक बड़ा चम्मच आपको इसमें डाल देना है। कलौंजी के दाने क्या करते हैं, नेचुरली आपके बालों में ना पिगमेंट को प्रमोट करते हैं, मेलानिन को प्रमोट करते हैं, जो कि काफ़ी एसेंशियल रहता है होममेड हेयर डाई के लिए। तो कलौंजी आपको ले लेना है। अब कलौंजी अकेले नहीं जाती है, इसके साथ जाता है मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड। एक चम्मच आप फेनुग्रीक सीड ले लीजिए। दोनों का कॉम्बिनेशन जो है ना बेस्ट रिजल्ट देता है। अकेले इतना अच्छा काम नहीं करते जितना कि दोनों साथ में करते हैं। साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी क्या, मैं ऐड करूँगी इसमें आंवला सीड्स, यानी कि सूखे हुए जो ड्राइड आंवला होते हैं ना, वो आपको इसमें ऐड करना है। अगर आपके पास फ्रेश आंवला है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे ड्राइड फॉर्म में ऐड कर रही हूँ क्योंकि बाकी भी सारे सीड्स हैं। इसे मैंने रैंडमली ले लिया है, थोड़ा सा एक चम्मच आप कह सकते हैं। और अच्छे से हमें इसे बॉईल करना है, है ना। साथ में एक और चीज़ डालूंगी जो कि इस डिकॉक्शन की जान है, जिसे आप भूल ही नहीं सकते हैं और बिल्कुल स्किप कर ही नहीं सकते हैं। वो क्या है, एनी गेसेस? बताती हूँ बताती हूँ। सबसे पहले बता दूँ कि इसे अच्छे से आपको ना मीडियम फ्लेम पे अच्छे से बॉईल करना है इस पानी को। बहुत हाई फ्लेम मत करिएगा, मीडियम फ्लेम पे अराउंड टेन टू फिफ्टीन मिनट्स मैंने बॉईल किया था ना, तब जाके ये हाफ हुआ था। तो आपको ऐसे ही करना है और बिल्कुल भी ना फटाफट करके इसे रिड्यूस नहीं करना है। इसका सारा जिस्ट, इसका सारा अर्क सारा जो असेंशियल इसकी गुडनेस है ना, वो हमें इस पानी में चाहिए, तो इसलिए आपको गैस का फ्लेम तेज़ नहीं करना है। अच्छा जी, नेक्स्ट हमें क्या ऐड करना है? नेक्स्ट हमें इसमें ऐड करना है रेड अनियन, यानी कि लाल वाले जो प्याज होते हैं ना, लाल प्याज ही हम यूज़ करते हैं, बट कई सारे लोग ना वाइट वाला भी यूज़ करते हैं। वाइट नहीं लेना है, रेड अनियन लेना है। रेड अनियन को इस तरह से वॉश करके सीधे आपको इसमें कट करके डाल देना है विद द कवर, यानी कि इसके छिलके के साथ ही आपको इसमें ऐड करना है। छिलके को हम फेंके क्यों जब इसमें इतनी ज़्यादा पोटेंसी है बालों को ब्लैक करने की। तो एक स्मॉल साइज़ का अनियन मैंने इसमें डाल दिया है क्योंकि मैं एक बार की हेयर डाई बना रही हूँ, ठीक है। ये आपको इसमें ऐड कर देना है। रेड अनियन में इतना ज़्यादा ये पोटेंट होता है ना, आपके बालों को ब्लैक करने में, बॉल्डनेस को क्योर करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होता है। अगर आप सिर्फ अनियन ऑयल भी लगाते हैं ना रेगुलरली, तो आप देखेंगे आपके बाल धीरे धीरे ब्लैक होते नज़र आते हैं। मैंने ये खुद से ट्राई किया हुआ है, इवन मेरे घर पे मेरी फैमिली ने भी ट्राई किया हुआ है। रेड अनियन का ऑयल भी काफ़ी ज़्यादा कारगर होता है, है ना। तो अगर आपके पास है ना, उसे आज से ही यूज़ करना शुरू कर दीजिए। फिलहाल मैंने इस डिकॉक्शन में रेड अनियन डाल दिया है और इसकी सारी गुडनेस आने वाली है इस लोहे के पॉट में, इस डिकॉक्शन में। और आप देखिएगा इसका कलर कितना ज़्यादा बढ़िया, कितना ज़्यादा डार्क ब्लैक होने वाला है। अनियन को मैंने फर्स्ट टाइम यूज़ किया है क्योंकि मैं अनियन ऑयल यूज़ कर रही थी कुछ टाइम से और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे हेयर पैक में इंक्लूड करें और आप सबके साथ शेयर करें, है ना। तो इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और इसी तरह से बनाइएगा। आप चाहें तो इस डिकॉक्शन को बनाकर एक हफ्ते के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, एक हफ्ते दस दिन के लिए भी स्टोर कर सकते हैं। जितना फ्रेश रिजल्ट देता है ना अच्छा, उतना रखा हुआ नहीं देता है, तो इसलिए एक हफ्ते से ज़्यादा मत स्टोर करिएगा। इससे आप बालों को वॉश कर सकते हैं, ऑयल में मिला के लगा सकते हैं, कैसे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने गैस को बिल्कुल सिम कर दिया है, ऑलमोस्ट बंद ही कर दिया, आप देख सकते हैं। ये ठंडा हो जाएगा तो इसे हम छान लेंगे और देखिए क्या ब्यूटीफुल सा डिकॉक्शन लग रहा है। I can't wait to try it out. तो चलिए इसे अब छान लेते हैं। अभी गैस का फ्लेम ऑन है, लो कर दिया है मैंने। देखिए सारी चीज़ें ब्लैक हो चुकी है, बट हमें इसे जलाना नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा लो फ्लेम पे कर दिया है बस देखने के लिए इसकी कंसिस्टेंसी कि किस तरह से आपका कितना पानी मुझे चाहिए। अगर आपको ज़्यादा डिकॉक्शन चाहिए ना तो और ज़्यादा पानी आप शुरू में ऐड करिएगा, क्योंकि बाद में ये रिड्यूस होकर ना बिल्कुल कम होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑन कर देते हैं और वेट करते हैं इसके ठंडा होने का। जैसे ठंडा हो जाएगा ना वैसे मैं इसे छान लूँगी। अच्छा जी, मैंने इसे छान लिया है और एक ग्लास में ले लिया है। अब सेम लोहे के बर्तन में ही हम ऐड करेंगे बीटरूट पाउडर। हम बना रहे हैं अब हेयर पैक, ठीक है। तो बीटरूट पाउडर बहुत इजीली मिल जाता है, आप बीटरूट पाउडर ले लीजिए। एक से दो बड़े चम्मच हम इसमें बीटरूट पाउडर ऐड करेंगे। ये आपको ऐड करना ही दोस्तों, जितनी भी चीज़ें मैं ऐड कर रही हूँ ना, ये आपको करना ही है, स्किप नहीं करना है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कि मैं क्या क्या चीज़ें ऐड कर रही हूँ। बीटरूट पाउडर क्या होता है, नेचुरली आपके बालों को डार्कन करने में हेल्प करता है। ये एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है जो आपके बालों को डार्क तो करता ही है, साथ ही साथ बालों को सिल्की और स्मूथ भी बनाता है। यानी अगर आप रेगुलरली अगर बीटरूट जूस या फिर बीटरूट पाउडर अप्लाई करते हैं ना, तो आपके बाल काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाते हैं ब्लैक होने के साथ साथ।
ब्लैक नहीं होते, बीटरूट पाउडर से रेड होते हैं। ब्लैक तब होते हैं जब हम मेहंदी मिलाते हैं इसमें या फिर दूसरे इंग्रेडिएंट्स मिलाते हैं तब। अकेले अगर आप बीटरूट पाउडर मिलाएंगे ना तो आपको बरगंडी टाइप का कलर मिलेगा। साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आंवला रीठा शिकाकाई का पाउडर। जैसा कि मैंने कहा कि बीटरूट पाउडर अकेले नहीं लगाना है, कुछ इंग्रेडिएंट्स जब आप ऐड करेंगे तब आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। अगर आपको बरगंडी कलर चाहिए तो आप बेशक बीटरूट पाउडर ही ऐड करके लगा सकते हैं ना, बहुत अच्छा रिजल्ट वो भी मिलता है। बट हम लोगों को चाहिए होता है ब्लैक कलर, बरगंडी नहीं चाहिए, तो इसीलिए हम बाकी चीज़ें ऐड कर रहे हैं। आंवला रीठा शिकाकाई का पाउडर एक अपने आप में कंप्लीट पाउडर है जिसमें आपको अलग से मिलाने की ज़रूरत नहीं है। ये तीनों एक साथ बहुत अच्छे से जाते हैं। आप चाहें तो सिर्फ आंवला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बट आंवला रीठा शिकाकाई का जो एक कॉम्बो है ना वो काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देता है, जो आपके बालों को ब्लैक भी करेगा और रीठा शिकाकाई ना आपके बालों को स्मूथ भी करता है, क्योंकि आपको पता ही है कि वो एक नेचुरल Shampoo का काम करता है, तो वो भी ऐड करना है। साथ में हम ऐड कर रहे हैं हिना पाउडर। अब इन सब के साथ हिना नहीं ऐड करेंगे तो कलर कैसे आएगा, इसलिए हिना पाउडर भी ऐड करना है। और जितने भी लोगों को मिथ है कि हिना से बाल ड्राई हो जाते हैं, ये हो जाते हैं, वो हो जाते हैं, आप एक बार जो मैं पाउडर यूज़ कर रही हूँ ना इसे यूज़ करके देखिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। ये डिपेंड करता है दोस्तों कि आप कौन सा ब्रांड यूज़ कर रहे हैं। हमेशा अच्छा ब्रांड यूज़ करेंगे ना आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और हिना ना सिर्फ बालों को कलर देने के लिए ही नहीं, बालों को कंडीशन करने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। मुझे याद है जब मैं कॉलेज में थी तब तो बाल ग्रे नहीं थे, बट इतना ब्यूटीफुल कंडीशनिंग करती थी ना मैं हिना से, वन आवर लगाती थी और इतने ब्यूटीफुल बाल हो जाते थे। काफ़ी लंबे मेरे हेयर थे, शायद मैं आपके साथ कभी वो पिक्स शेयर करूँ। काफ़ी ब्यूटीफुल लंबे हेयर थे और मैं हिना लगाती थी हफ्ते दस दिन में एक बार। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ बालों को ब्लैक ही करते, कंडीशन भी करते हैं बहुत अच्छे तरीके से। यहाँ पे मैं डिकॉक्शन के साथ इसे मिक्स करके अच्छा सा लम्प फ्री पेस्ट बना लूँगी। देखिए बिल्कुल लम्प्स नहीं होने चाहिए और एक बढ़िया सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। मुझे लग रहा था कि इतना अच्छा पेस्ट ना मैंने ये पहले क्यों नहीं बनाया, ये डिकॉक्शन बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिकॉक्शन था, जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है। थोड़ा थोड़ा सा ये पानी डाल के हम अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे और इसे ना हम ओवरनाइट सोक होने देंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको अपने बालों में अच्छा कलर चाहिए, अच्छा कंडीशन चाहिए तो मेहंदी को ना कम से कम चार से पाँच घंटे या फिर ओवरनाइट सोक करके रख दीजिए, तभी वो अपना कलर रिलीज़ करता है, अच्छा रिजल्ट देता है, बिल्कुल स्मूथ हो जाता है, है ना। लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट तभी मिलता है। अगर आपको इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए तो आप लगा तो सकते हैं, बट वो जल्दी से हट भी जाता है। यहाँ मैं इसे ढक कर छोड़ दूँगी ओवरनाइट के लिए, क्योंकि मेरे पास टाइम है, आपके पास नहीं है तो आप चार से पाँच घंटे रखिए और डिकॉक्शन को फेंकिएगा नहीं, हफ्ते में एक दो बार ना स्प्रे कर लीजिए बालों में, तो आपको कलर आपका मेंटेन रहेगा। अच्छा, नेक्स्ट मॉर्निंग जब आप देखेंगे इसका कलर बिल्कुल ऐसे हो जाएगा, बिल्कुल ब्लैक सा हो जाएगा। यहाँ पे आप इसमें दही ऐड कर सकते हैं, एग ऐड कर सकते हैं, लेमन ऐड कर सकते हैं अपने बालों को और भी ज़्यादा कंडीशन करने के लिए और कलर को और भी ज़्यादा डार्क बनाने के लिए। मैं लेमन ऐड कर रही हूँ, ठीक है, आधा से भी थोड़ा सा कम लेमन का जूस मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए अप्लाई कर लेते हैं। और अप्लाई करने से पहले दिखा देती हूँ अपने बालों का हाल। काफ़ी समय पहले मैंने हेयर पैक लगाया था और आप देख सकते हैं मेरे बाल ऐसे आगे से रूट से वाइट और गोल्डन नज़र आ रहे हैं, क्योंकि मेहंदी का कलर हट चुका है।
ये देखिए रूट से आप देखेंगे तो गोल्डन प्लस वाइट दोनों टाइप के हेयर आपको दिख रहे हैं। ये रहा मेरा हेयर पैक, फटाफट से इसे अप्लाई कर लेते हैं। अप्लाई करने का कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, तो मैंने वीडियो को कर दिया है फास्ट फॉरवर्ड। मेक श्योर करें कि जहाँ भी आपको Grey hair है वहाँ पे डबल ट्रिपल कोटिंग कर लीजिए ताकि अच्छे से ना बालों में कलर आ जाए। और रूट्स में अच्छे से आपको यूज़ करना ना भूलें, वरना अगर आप रूट्स में नहीं करेंगे ना तो फिर बाल आपके, जैसे आप फेस वॉश वगैरह करते हैं तो बहुत जल्दी वाइट हो जाते हैं, है ना। रूट्स में बढ़िया तरीके से ब्रश की हेल्प से लगा लीजिए ताकि बिल्कुल इंटैक्ट रहे कलर और जल्दी से फेड आउट नहीं हो, है ना। बाल मैंने अपने छोटे करा लिए हैं तो बहुत ईजी हो गया है मुझे हेयर पैक लगाना, कोई झंझट नहीं है, फटाफट से लग जाते हैं। बट फिर भी ना आप देखेंगे मेरी बेबी बीच बीच में आके परेशान कर रही है, तो मैं क्या करती हूँ लास्ट में ना हाथों से लगा लेती हूँ। और ये वीडियो को क्या हो गया, चलिए इसे फिर से फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। तो मेरे हैंड्स पे इस तरह से कलर चढ़ चुका है, देख सकते हैं आप। और मैं बालकनी में शूट करती हूँ तो मुझे कोई ना कोई देख ही लेता है और वो सोचता है कि ये क्या कर रही है बालकनी में, ये किससे बात कर रही है, ये किसे दिखा रही है। इसको इग्नोर करते हैं। हाँ, बालों में कलर, सॉरी हाथों में कलर आप देख सकते हैं, बिल्कुल इंस्टेंट कलर, क्या कलर आया है। अब इसे हम वन आवर के लिए छोड़ देंगे। बट हाँ, शावर कैप पहनना बिल्कुल नहीं भूलना है। शावर कैप मैंडेटरी है गाइज, अगर आपके पास शावर कैप नहीं है तो कोई भी पॉली बैग लेके आप इस तरह से कवर कर लीजिए, वन आवर के लिए छोड़ दीजिए and see the result for yourself. आपके बाल इतने नेचुरली ब्लैक होने वाले हैं ना, आप हैरान हो जाएंगे कि कितना ब्यूटीफुल सा कलर आया है। ऐसा भी नहीं लग रहा है कि मैंने कोई हेयर डाई लगाई है। जब आप केमिकल वाली डाई लगाते हैं तो देखते हैं ना बाल ओवर ब्लैक नज़र आते हैं, मतलब कुछ ज़्यादा ही ब्लैक नज़र आते हैं, देख के पता चलता है कि आपने हेयर कलर लगाया है। बट ये देखिए आपने इस होममेड हेयर डाई का कलर कितना ब्यूटीफुल आया है, ब्राउनिश सा, ब्लैकिश सा, बिल्कुल नेचुरल ब्लैक कलर आया है जो हर किसी को चाहिए होता है। पता भी नहीं चले कि हमने हेयर कलर लगाया है और बाल कलर भी हो जाए। तो इसे ट्राई ज़रूर करिएगा गाइज, I am sure आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। देखिए बाल कितने स्मूथ एंड शाइनी भी हो गए हैं। Shampoo नहीं किया है, रात को ऑयलिंग करूँगी और नेक्स्ट डे ही Shampoo करूँगी, ठीक है। और हाँ, जितने भी पाउडर्स मैंने यूज़ किए थे ना, लिया था मैंने पर्पल डॉट कॉम से, ये एल्प्स गुडनेस के पाउडर्स हैं। और आपको पर्पल पे eighteen and nineteen of October buy one get one sale का भी फ़ायदा मिल रहा है, तो उसका भी आप फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा, ज़रूर जाके परचेज़ कीजिए एंड स्टॉकअप कर लीजिए। बाय वन गेट वन है, हेयर कलर तो हमेशा ही लगाना है, स्टॉकअप कर लीजिए ताकि हमेशा यूज़ करिए। चलिए, लाइक एंड शेयर।